देखिए सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, x d y by d x plus two y is equal to x square log x. सबसे पहला तो आपको ये सोचना है कि भाई भाई वेरिएबल सेपरेबल है कि नहीं है, होमोजीनियस है कि नहीं है, नहीं है। तो अब लीनियर सोचने के लिए ये एक्स गड़बड़ कर रहा है ना, इसको हटाओ यहाँ से, तो ये क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा d y by d x plus two upon x y is equal to x से डिवाइड किया है ना, तो ये आएगा एक्स लॉग एक्स। ये क्वेश्चन वन हो गया। अब इसको कंपेयर किससे करेंगे, तो कंपेयरिंग विथ किससे कंपेयर करेंगे, d y by d x plus p y is equal to q. देखिए इसके पहले के जो क्वेश्चंस हैं इसका जो कंसेप्ट है वो दिमाग होना चाहिएगा, ठीक है। अगर दिमाग में कंसेप्ट नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा ना। तो पी की वैल्यू क्या यहाँ पर है, जो वाई का कोफिशिएंट है टू अपान एक्स, और क्यू की वैल्यू क्या यहाँ पर है, जो कांस्टेंट उधर लिखा है, कांस्टेंट नहीं है, जो आर एच एस में लिखा है। अब क्या निकालेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर का मतलब क्या होता है, ऐसा फैक्टर जिससे इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करने पर ये इंटीग्रेबल हो जाए। क्या फॉर्मूला होता है, e to power integral p d x. हमने आपको बताया कि ई टू पावर में कहीं कहीं पर exponential of integral p d x लिखा होगा, तो कंफ्यूज मत होना। एक्सपोनेंशियल का मतलब ई की पावर लिख रहे हैं, ठीक है। तो ई की पावर इंटीग्रल पी बोले तो two upon x d x, तो e to power two one upon x का इंटीग्रल लॉग एक्स, बेस यहाँ पर क्या होगा, लॉग का ई होगा ना। तो इसको आप केवल क्या कर सकते हैं, इसको एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या आ गया, एक्स स्क्वायर। अब क्या करेंगे, इक्वेशन वन को इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, multiplying equation one by integrating factor and integrating. ये हम शो नहीं करते हैं, डायरेक्ट लिखते हैं। हमने इसके पहले वाले क्वेश्चन बताया था आपको कि कैसे वो आ रहा है। आंसर क्या आएगा, इधर का आएगा y into integrating factor is equal to q into integrating factor का होल Integration प्लस कांस्टेंट, ये लिखा जाएगा, ठीक है। तो y into इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या है, x square is equal to integral, ये एक्स स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, एक्स, अरे दादा नहीं, अरे दादा क्यों, log x d x plus c. आपको कुछ दिख रहा है ना, यहाँ पर आपको क्या लगाना पड़ेगा, प्रोडक्ट रूल। पहुंचिए इधर, अब करेंगे, यहाँ लगा दो प्रोडक्ट रूल, आईलेट किसको फर्स्ट फंक्शन मानेंगे हम, तो आएगा y into x square is equal to first function किसको मानेंगे, लॉग एक्स को। क्यों, एक तो आईलेट के हिसाब से है, दूसरी बात लॉग एक्स इतना खतरनाक टाइप का है कि वो इंटीग्रेट होता, होता नहीं है। Into integral of x power three क्या होगा, four by four minus log x का डिफ्रेंसिएशन वन बाई एक्स, इसका x power four by four का होल Integration प्लस सी। अब ये लिख दिया डायरेक्ट, तो यहाँ आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है।
X power four by four into log x minus ये वन बाई फोर अलग हो जाएगा, ये आएगा x cube d x plus c. Y into x square is equal to x power four by four into log x minus one by four, ये क्या आएगा x power four by four plus c. या तो आंसर को यहाँ मत छोड़िए, यहाँ ठीक बात नहीं है, ये चूंकि अभी इधर जाएगा ना, और फोर ले लो, एलसीएम ले लो, सिक्सटीन एल ले लो, तो क्या आएगा y is equal to, यहाँ सिक्सटीन एलसीएम लिया है ना, तो वन बाई सिक्सटीन बार हो गया, यहाँ क्या बचेगा four x square log x minus x square और plus c upon x square. तो ये आपका आंसर है। आंसर का फॉर्मेट कुछ भी हो सकता है, ठीक, फिलहाल इसको यहीं पे छोड़ दीजिएगा, नोट करिए। देखिए क्वेश्चन देखने में खतरनाक इसलिए है कि डी वाई डी एक्स का जो मल्टीप्लाई है ना, ये एक्स लॉग एक्स से गड़बड़ कर रहा है। हटाओ इसको यहाँ से, तो क्या करेंगे आप इसको एक्स लॉग एक्स से डिवाइड कर दीजिए, तो क्या बन जाएगा d y by d x plus one upon x log x y is equal to, इसको एक्स लॉग एक्स डिवाइड करो कितना आएगा टू बाई एक्स स्क्वायर आएगा ना, भाई लॉग एक्स कैंसिल हो जाएगा, इक्वेशन नंबर वन हो गया। इसको जब स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो p बराबर क्या यहाँ पर आएगा one upon x log x और q बराबर क्या आएगा टू अपान एक्स स्क्वायर। देखिए दुआ ये करनी पड़ेगी कि भाई p का इंटीग्रल आसानी से हो जाए और q ज़्यादा खतरनाक ना हो, क्योंकि जब इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं ना q को, तो वो इंटीग्रेट होने में बहुत टाइम लग जाता है। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा e to power integral one upon x log x. अच्छा आप कहेंगे इसका मालूम है, इसका मालूम नहीं भाई साहब, इसको देखना दिखाना पड़ेगा आपको। हमने यहाँ पर क्या किया है, लॉग एक्स को टी मान लिया है, तो one upon x d x बराबर क्या आ गया है डी टी। तो ये हो गया है ई की power integral d t upon t, तो लॉग टी हो जाएगा, तो e to power log t to base e, इसकी वैल्यू केवल टी आ जाएगी। अब टी का मान रखेंगे उठा करके, यानी इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी लॉग एक्स हो जाएगा। तो ये आ गया इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो Solution क्या होगा इसका, y into integrating factor, integrating factor बोले तो log x is equal to, यहाँ पर आप मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं लॉग एक्स से, तो क्या हो जाएगा two upon x square multiplying by log x का होल Integration प्लस सी। यहाँ पर इक्वेशन, इक्वेशन का है डालोगे, इसमें लगा दो प्रोडक्ट रूल, इसको नोट करिए ऊपर का, तो यहाँ लगा दो प्रोडक्ट रूल, तो वो लंबा तो ये जाएगा नहीं, तो y इंटू लॉग एक्स बराबर, यहाँ पर लॉग एक्स को क्या करेंगे डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो क्या आएगा first function log x इंटू, इसको जो इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा, इंट, अच्छा इसमें जगह ज़्यादा कर रही है, इसको नोट करिए, इधर रब करेंगे, इसका इंटीग्रल ऊपर कर रहे हैं तो आएगा y into log x is equal to क्या आएगा, लॉग एक्स, टू लिखा ना तो क्या दिक्कत है, वन अपान एक्स स्क्वायर को आप लिख दीजिए x power minus two d x minus log x का differentiation one by x, two लिखा रहने दो, और integral of x power minus two d x का जो भी रिजल्ट आएगा उसका होल Integration प्लस सी, तो आएगा y इंटू, देखो अगर ये बहुत खतरनाक टाइप का मोड़ लेता तो हर बार इसको लिखना पड़ता, तो हम फिर I one I to मान के अलग से इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो y into log x is equal to two log x, इसका क्या होगा, x power minus one upon minus one minus two को अलग कर दो, टू बाहर निकाल दो, इसका आएगा वन अपान एक्स और यह आएगा x power minus one upon minus one d x plus c. गलती ना हो इसलिए हम स्टेप शो कर रहे हैं, क्योंकि कैलकुलेशन में आप लोग वैसे भी बड़े इंटेलिजेंट हो, जानते ही हो, कहने की जरूरत तो है नहीं, गलती हमसे भी हो जाती है। तो क्या आएगा, y into log x is equal to minus का ये आ जाएगा two log x upon x minus minus से प्लस हो जाएगा, इंटीग्रेट ये अपान एक्स आएगा next power minus two d x plus c हो गया y into log x is equal to minus two upon x log x plus इसका क्या आएगा, x power minus one upon minus one plus c. और थोड़ा कैलकुलेट कर लो, आंसर आ गया, ये लॉग एक्स लिखा हुआ है, तो आएगा y into log x is equal to minus two upon x log x minus one upon x plus c. अब इस लॉग एक्स को इधर लाने से कोई मतलब नहीं है, हैं क्या करें भेज करके, ये जैसे यहाँ बेचारा वैसे वहाँ पे जा करके मटके जा करके, इसको यहीं पड़ा रहने दो, ये लॉग एक्स है। तो this is the question number seventh, note करिए, ये टू लिख दीजिए, टू लिख दीजिए, टू लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। कुछ स्टूडेंट के लिए छोड़ देना चाहिए ना आप लोगों के लिए, ये मालूम हो जाता है कितने लोग ध्यान से देख रहे हैं। अब देखिए एट्थ क्या बोल रहा है, one plus x square d y plus two x y d x is equal to cot x d x. पहली बात तो डी डी एक्स निकालिए, डी एक्स से डिवाइड कर दो, तो ये क्या जाएगा, one plus x square d y by d x plus two x y is equal to cot x. इसको हटाइए वन प्लस एक्स स्क्वायर को, तो आएगा d y by d x plus two x upon one plus x square d y, क्या लिख रहा हूँ, y is equal to cot x upon one plus x square.
अगर आप पहचान रहे हो <clears throat> तो LINEAR DIFFERENTIAL EQUATION लिखा हुआ है। और ये ध्यान रखिएगा, अक्सर बोर्ड में वो d x by d y का फार्मूला देने की कोशिश करते हैं, दे ये भी देते हैं, लेकिन थर्टी परसेंट केस में उल्टा दे देते हैं। तो किससे कंपेयर करेंगे, स्टैंडर्ड रिजल्ट से। तो p यहाँ पर क्या आएगा, two x upon one plus x square, और q यहाँ पर क्या आएगा, cot x upon one plus x square. अब क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे। क्या होता है integrating factor, e to power integral. जब बार बार प्रैक्टिस करोगे तो ये स्टेप्स याद रहेंगे, ध्यान रखना, क्योंकि बाद में वहाँ ध्यान नहीं आता है। फिर वहाँ जब एग्जाम आता है तो उसमें कुछ ऐसे ऐसे बना रहे थे, ई बना रहे थे क्या, नहीं तो टी बना रहे थे, हाँ वहाँ से भूल जाते हैं लोग। तो ई की पावर इंटीग्रल पी बोले तो two x upon one plus x square, यहीं पे गाड़ी रुक गई। अब मैं बता नहीं रहा हूँ क्या करोगे इसको। इसको अगर कुछ मान लें तो इसका डेरिवेटिव ऊपर प्रेजेंट है तो वन अपान टी हो जाएगा, तो यानी ये आपसे आ जाएगा ई टू पावर आएगा क्या, log one plus x square, base क्या होगा इसका, ई, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, वन प्लस एक्स स्क्वायर, यानी ये आपका क्या निकला, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। आप क्या करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और Solution निकालेंगे। तो आप लिखेंगे multiplying equation one by integrating factor and solving and integrating. तो ये क्या आंसर आएगा, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर। ये डायरेक्ट कर देते हैं हम, हमने इसके पहले वाले क्लास में बताया था कि कैसे डायरेक्ट करने से वैल्यू आ रही थी। इज इक्वल टू यहाँ कॉट एक्स आएगा ना, केवल इंटीग्रल ऑफ कॉट एक्स, क्योंकि जब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर नीचे से कैंसिल हो जाएगा। कॉट एक्स का इंटीग्रल क्या होता है, y into one plus x square is equal to log sine x. Log, log में हर जगह मॉड लगा दिया करिए, कोई ऐसा नहीं है नहीं लगाओगे तो कोई, कोई तोप नहीं है, लेकिन ठीक है। तो ये इसको उधर ले जाने कोई मतलब तो है नहीं। तो दिस इज योर आंसर। देखिए नाइन्थ बोल रहा है x d y by d x plus y minus x plus x y cot x बराबर जीरो। देखो पहले तो हमको नहीं मालूम क्या है ये, वेरिएबल सेपरेबल नहीं है, होमोजीनियस नहीं है, हमारे सिलेबस में तीन ही चीज़ें हैं, तो तीसरा है। पहले एक्स से डिवाइड कर दो तो ये क्या आ जाएगा, d y by d x plus one upon x y minus one plus y cot x. जरा समझिएगा, हमको उधर शिफ्ट किसको करना पड़ेगा, सही है ना, क्वेश्चन सही नोट है पक्का। हमें उधर शिफ्ट किसको करना पड़ेगा, केवल वन को शिफ्ट करेंगे आप, सोचो।
गलत क्वेश्चन सही नोट है, x divide x plus x minus, हाँ जी ठीक है। देखो ध्यान से, उधर फंक्शन कैसा होना चाहिए, जिसके पास केवल एक्स हो, कुछ गलत हमको लग रहा नोट है। तो हम इधर क्या लिखेंगे, हम इधर जिसके जिसके पास वाई है, जिसके पास जिसके पास वाई है, तो क्या आएगा d y by d x plus y का ले ले तो one plus cot x y is equal to नहीं one upon x is equal to one, चलेगा, सही है ना। अब देखो ये वाई के साथ ही आ गया पी, ये क्यू आ गया, इसको क्वेश्चन में वन डाल दीजिएगा। अब थोड़ा सा आप टाइम लगाइए फिर हम बात करें। पहचाना कैसे गया कि इधर पी वाई होना चाहिए, तो मजबूरी वाई के टर्म इधर रोके गए। अब इसमें अगर कंपेयर करें तो पी की वैल्यू क्या आएगी, one by x plus cot x, और क्यू की वैल्यू क्या आएगी वन। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा, ई की power integral P D x, बोले तो e to power integral one by x plus cot x साथ है d x, e to power, e कुछ ज़्यादा ही सेहतमंद हो रहा है। देखिए ई की पावर लॉग एक्स, इसका इंटीग्रल हो जाएगा, इसका इंटीग्रल क्या होगा लॉग एक्स, और प्लस इसका क्या हो जाएगा लॉग साइन एक्स। इसको सिंगल लॉग में लिखा जा सकता है ना, तो ई टू पावर एक्स यानी आएगा e to power log x sine x, और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी एक्स साइन एक्स, यानी आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर मिल गया है ना। तो Solution क्या करेंगे कि multiplying equation one by integrating factor and integrating, तो क्या आएगा y into integrating factor x sine x is equal to one में करेंगे x sine x whole integral plus c. अब इसका इंटीग्रल तो सस्ता वाला है, कर डालिए इसको, ये नोट कर लिया। देखिए तो ये आएगा y into x sine x, उधर क्या आएगा फर्स्ट किसको मानेंगे आईलेट के हिसाब से, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको इंटीग्रेट करेंगे, क्योंकि इसका डिफ्रेंशिएशन हट जाना है। तो फर्स्ट फंक्शन साइन एक्स का Integration माइनस का कॉज एक्स माइनस फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन साइन एक्स का minus cos x d x plus c, तो ये आएगा y into x sine x is equal to minus x cos x plus sine x plus c. अब इसको आप उधर शिफ्ट कर सकते हो, इसलिए कि यहाँ पर ये दो रिश्तेदार हैं लेकिन वहाँ उसको अकेले, तो आप ट्रांसफ़र कर दो, यही आंसर छोड़ दो, यही है, या निकाल दो भाई अच्छा लगेगा। क्या आएगा माइनस का कॉट एक्स प्लस का one by x plus c upon x sine x, ये आंसर हो गया। ये पर्टिकुलर Solution है या जनरल Solution है? जनरल इसलिए है कि depends upon the value of c, बहुत सारे Solution इसके हो सकते हैं, ठीक, नोट करिए।